Hello, this is the 7th lecture for 12 standard students on sexual reproduction in flowering plants. Last lecture में हमने endosperm और endosperm के types देखे थे. इस lecture में हम पढ़ने वाले है about the seed and about the fruit. Seed क्या होता है और fruit क्या होता है. So let's start with the seed. Seed is a fertilized ovule. अब बात घूम फीर के वही पर आती है. कहाँ पर, structure of flower पर. तो flower में हम लगों को पता है कि female floral world यानि जो pistil होता है. उसका ये stigma ये style है और ये ovary है. ovary के अंदर होता है ovule. तो ये रहा ovule. ये ovule का new salus है बच्चों. new salus है. ये funical है. और यहाँ पर ये integuments है. these are the integuments. ये new salus है. new salus के अंदर embryo sac होता है. और आप सब को पता है ये embryo sac के ये चलाजा के site के जो 3 cells है. उनको antipodal कहा जाता है. बीच पर ये दोनों polar nuclei होते हैं. ये यहाँ पर बड़ा सा ये यहाँ पर एग है. माइक्रो पाइलार एंट की तरफ एक के दोनों sites में synergits होते हैं. फरिटिलाइजेशन होने के बाद फरिटिलाइजेशन देखो एक synergit तो pollen tube के entry के वक्ती degenerate हो जाता है. उसके बाद pollen tube से दो mail gamet release हो जाते हैं. इस सारी बातें पहले की लिक्षर में cover हो चुकिए. यहाँ पर triploid endospom nucleus बन जाता है. triploid endospom nucleus बन जाता है. और यह जो बड़ा cell है, यह बड़ा cell है. यह बड़ा वाला cell primary endospom cell में convert हो जाता है. PEC primary endospom cell. उसका जो nucleus है, वो primary endospom nucleus है. बाद में antipodal degenerate हो जाएगे. दूसरा synergate भी degenerate हो जाएगा. और इस एग cell के साथ जो second, जो first mail gamet फ्यूज होके zygote बना लेगा यह diploid है. और second mail gamet fuse होता polar nuclei के साथ. Second यह होगा है fertilization. इसके बाद अब fertilization के बाद यह zygote embryo बनाता है. triploid endospom cell जो है यह वाली. यह cell और इसका nucleus endospom बनाता है यह जो ovule होता है. यह seed बनाता है. और यह जो ovary होती है यह fruit बनाती है. Overy fruit बनाती है. Overy fruit बनाता है and ovule seed बनाता है. पाता seed जी आ है तो जी पार्ट्स कहा आसता. तर टिपीकल सीड मदे जो टिपीकल सीड मदे मदे मदले विक्षे NCRT में तीन पार्ट्स आगित दे ले तो माला रख्षाट्रावना साथी. क्या मदे बहिला जो पार्टा है तो आहे seed coat seed coats second is embryo axis embryo axis and the third one is cotyledon cotyledons seed coat 1 Q 2 असु शक्त cotyledon 1 Q 2 असु शक्त seed coat 1 Q जाव एला अस्ते मुलानो OVIL जी covering आहे यहला integument single integument असे लिखे अज़े दोन जीस्त है अज़र का यह एकच असत तो यह चा पस्न बनना रहे seed मदे एकच covering असे एकच seed coat असे अनी ज़र इस दाखो ले this one and this one अज़े दोन integument असती एकच integument असे seed coat मदे एकच covering ज़र दोन integument असे लिखे seed coat मदे दोन covering असता करण seed coats या हत्य integument पसन बनता fertilization नंता Unitegmik OVIL मज़े एक integument असे OVIL मदे एकच seed coat and biotechmik OVIL मज़े दोन integument ज़से की था दाखोले biotechmik OVIL यह चा पसन बनना रहे seed coat मदे 2 covering सस्ता है मादा सपोस seed आहे यह चा मदे covering अली यह चा बाहर उने covering असे पुरण बाहर चा covering चा नाव आहे जी बाहर चे integument पसन बलते तिला मनता testa testa कदी लक्षा त्यव जी बाहर ची covering असते कुठे असा आला पाईजे मजबूत असा ला पाईजे रिजट असा ला पाईजे जैने करूँ अ कुठला पन अतले structures लाथी प्रोटेक करेला तो मेंब्रेन असते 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 पूर्ण पने वेगाया गुषटिये हाँ जो आजो बादो श्रॉक्चर याणि एंडोस्पर्म जो आए लक्षा थेवाद। मदे triploid है और कोटिलिडान diploid है तो कोटिलिडान जयस्ता तो diploid है तो कोटिलिडान जैगोट पसन बनना रहा सेल्स पसन बनले जास्ता तो जैगोट चे डिविजन पसन चे काल आपने embryonic development वगितलिए तो तेच्छा पसन कोटिलिडान बनाता स्ता और अनि एंडस पांग जय तो triploid है तो इतो इतो पर मीघ्ली साहित ले नीट लक्ष द्या कोटिलिडान में रिजर्व फूड आए यानि एंडस पांग मदे पल न्यूट्रीशन साथी रिजर्व मटेकली का नरिश्म यह कोटिलिडान असो कि एंडस पांग असो है अधळ आए प्रूट्रीशन साथी पलिडान के आए एप्र कॉटिलिडण अफ्रीशन साथी यह कोटिलिडान कि आए टासा एंडस प्लियूमुडख सल्धीं आधे पलियूमिय। देन एक बार रिकॉल कर लो आप लो मेरे साथ प्विक्ट डाइग्राम फिर से ड्राव करना मेरे लिए भी जरूरी है उसके कुछ चीजा और एक्स्प्रेम करनी है तो एक सिड कोड है यूनिटेग्मिक अगर वो विल रहा तो एक सिड कोड बाय टेग्मिक रहा तो दो सिड क महीं अबं इंब्रिय का यहूपर वाला हिस्फा फीकोड इयर इपी कोडीलि म में इसका अन्ड ल्युमियल नीचे अफब्सा यह हैख्वकौडिल और इसके दोनों सॉइटक रहेंगे अगर डायकॉट सिड है तो दो को काड बमक में Will attitudes मैं रहता है आ ह version रहता है इस खुत स्ट्रक्टर है उसे हमने कहा इंडोस्पम यहां पर दो बाते हैं इसा कंपल्सरी के हर सीड में इंडोस्पम होगा ही एसा नहीं होता है मैच्वर सीड की बाद कर रहो हूँ, बहुत से इसे सीड होते हैं कि जिनके development के दोरान, बंजी सीड बनतास्ताना, embryo नी development के दोरान, embryo जब develop होता है, तब बहुत से सीड जो है, वो endospom use कर लेते हैं, तो उसमें होगा कि मैच्वर सीड में endospom नहीं दिखता है, मैच्वर सीड में endospom नहीं होता है, उन सीड को non-endospomic सीड या फिर x-albuminus सीड कहा जाता है, जिनमें endospom नहीं रहेगा, मतलब यूज कर चुका होगा है, यह जो embryo है, उसने इस endospom को खा लिया होगा, यूटिलाइज कर लिया होगा, तो ऐसे plant की एस सीड को x-albuminus या non-endospomic सीड कहा जाता है, एक्जामपल याद रखना है, पी, बीन्स, आड ग्राउंड नट, पी, बीन्स, आड ग्राउंड नट जैसे, ग्राउंड नट सार्खे, यह plant तंच्वर सीड non-endospomic सीड, पुड तो मझे फड़केत का है, कि endosperm उरलाई, एंब्रियानिक डवलप्मेंट चा धर्मेन, काही पार्ट endosperm चा यूद जलाई, पत्तरी endosperm mature seed मदे शिल्लक आहे, तर mature seed मदे endosperm जार गिसा तसल, तर तर या ला, या seed ला, endospermic seed, क्योंवा, albuminus seed, असा मठल लगा तर, albuminus एक्जाम्पल इधेज माजा सोबत लक्षाट थेवा, मेज, वीट, राइस, बार्ली, कोकोनट, एंद कैस्टर, एक्जाम्पल इधेज मेमराइस करूंग्या, वीडियो पॉज करूंग्या, क्योंवा, रनिंग माजा सोबत लक्षाट थेवा, पी, बीन, ग्राउंट, मेज, वीट, राइस, बार्ली, कोकोनट, एंद कैस्टर, यान अंतर, काही seeds मदे, मजे, काही seed मजे, दोन काली मीरी, आणि अपले, बीट, ब्लाक पेपर, आणि काली मीरी हेजास कतना दोनी, यांचा मदे, नियू सेलस ज्वाँ है, यांचा असी पातल लेर, एक मेंब्रेन चा फॉर्म मदे, नियू सेलस इंटाक्ट रहातो, नॉर्मली काहा वायला पाई जें, कि आतला जी स्ट् बाहर चा स्ट्रक्चर जाहे, यांचा मदे, यांचा मदे, नियू सेलस नावाची जी लेर, एक मेंब्रेन चा फॉर्म मदे, इंटाक्ट रहाते, आणि था इंटाक्ट नियू सेलस ला मनता, नियू सेलस रिमेन, रिमेंस into, इंटाक्ट, इंड फीमे मेंब्रेन, यू यू मेम्रेन का नाम आपको याद रखना है, अनोन अज पेरिशन, इत्याल लक्षा तेवाहा, फ्यू जी sperm is the remnant of new cellars, remnant of new cellars in the black paper or beat, black paper or beat, दोनों में, दोनों में भी होता है, not all, it should be and, black paper and beat, दोनों examples है, कि जिसमें new cellars intact है, आगे बढ़ते हैं, mature seed जो होता है, seed उसमें dehydration होते हैं, मतलब adds, seed matures, it dehydrates, और dehydration के साथ साथ उसमें से पानी कम होते होते, एक mature seed में, उसके mass के comparatively, मतलब mass के proportion में 10 से 15 परसेंट ही पानी रहता है, उसका जो weight होगा, उसका जो mass होगा, उसके comparatively, सिर्फ 10 तू 15 परसेंट पानी उसमें बच्चता है, एक फार simple कुष्ट है, ओली मक्का, वालेली मक्का, ओला गवू, वालेला गवू, तो यह ओले सगले आसता, जला उरडेयात खाता तुमी, तो वाटर कंटे ती जूसी फील होते होते है, तो जसा जसा ते वालत जातिल, जसा जसा ते वालेला जातिल तैंचा मदला पानी कमी होत जाता, अनी का वालेला मक्का मदे, ते चा वजनाचा, क्यो वालेला गवा मदे, वालेला जाई मदे, क्यो कुखलया, ही वालेला सीड मदे, मैच्यर सीड मदे, मैच्यर सीड मदे, वालेला मुंझे मैच्यर मोंता ग का अप्षन असना तुम एक वड़ा रभ्द करूंगे तुझे मैच्वर सीड जो होता है अभी मैंने कहा कि सीड जैसे जैसे मैच्वर होगा उसका वाटर कंटेंट कम होता जाएगा और एक वाटर मैच्वर सीड में उसके मास्के कंपरेटिवली 10-15% पानी रहता है अब यह म विवरेबल कंटीशंस मेल जाए उसको सफिशन मौस्ट या पानी मिल जाए उसे ऑप्टिमउम टेंप्प्रेचर विल जाए उसे मेचेतला हाव सलग तेंपरेचर बादाचा फेक्टर स्कुटल ही लिविंग और गेनिजम चा बर हाशा मेटाबोलिक अक्टिविटी मदे कारण अपले जी एंजाइम ससता ते एंजाइम्स के एक विशिष्ट अप्टिमम टेंपरेचर लाच काम करतास्ता अनुग चाचा मुणे ते अप्टिमम टेंपरेचर प्लांट असो अनिमल असो तो इतर कुछले ही सजिए असो मेटाबोलिक रियक्शन ससा ते एंजाइम केटलेज करतास्ता अनि एंजाइम चीज अक्टिविटी असते थी टेंपरेचर वो फारच डिपेंड करतास्ते अनि अक्सिजन मिढला अनि यह तरिक्ट बाकी चानी कंडीशन सूटेबल आ है तर हे सीड जर्मिनेट होता अनि सीड जर्मिनेट धाला है ना थेचा पसना अब कंडीशन अगर अनफेवरेबल है अनफेवरेबल अगर कंडीशन है तो सीड मरता नहीं इंतजार करता है कब तक सालों तक भी कर सकता है मतलब सीड जो है एक तो बात यहां पर समझ लो वो कब तक इंतजार करता है वो इसमें बाद में बात करूंगा लेकिन अब सीड मैचोर हो चुका है और उसके असपास के कंडीशन अनफेवरेबल है तो इन अनफेवरेबल कंडीशन में सीड जो है वो मरता नहीं है एक सस्टेन और वो क्या करता है खुद का मेटाबोलिजम जो है वो अंदर डाउन कर लेता है खुद के मेटाबोलिजम को कम कर लेता है और dormancy में चला जाता है dormancy क्या है dormancy एसी condition होती है जिसमें सिट जिन्दा है लेकिन germinate नहीं होता है वो इंतजार कर रहा है favorable condition का और favorable condition आते ही फिर से लाइक शुरू करेगा जर्मिनेट होगा और नए प्लांट में गुरो कर देगा तर सिट थामतों दिदेट आनि कुष्ट मारियाच मद नूट करने सरक्या है कंडिशन्स अन्फेवरेबल अस्तान ना सगल काही विपरित अस्तान ना तिथे संपन्याचा जागी थामलेल कदी बैटा रास्त तो थामतों ते सगल टॉलरेट करतों आनि परत जर्मिनेट होतों सेड माता ही डॉलर्मंसी काही सेड्स मद रशन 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 चालते अनि तचन अन्तर पंते पुडची नभीन फेवरेबल कंडिशन आले नंतर जर्मिनेट होन न्यू लाइफ स्टार्ट करत अस्ता माता ही तर जली सेड की स्टोरी वाडबाउट फ्रूट्स तर मी तुम्हाला सुर्वातीला सांगित रहे कि जर्स सेड जर्मिनेट हों और श्री ओवील फरिलाइजेशन नंतर सेड मदे कंड़्ट होतों तसस अज ओवरी ची आहे थी फ्रूट मदे कंड़्ट होतास्ते परिकार्प परिकार्प परिकर्प ज आहें तो परिकार्प मन्झे है फ्रूट ये वर्मिनेट फ्रूट ज तो जोतायए दोगरिम सा मैन चुरा वरी ये पकार्प जो होताला होताiva x9 छीEST प्रैषिं आसके यह इक दैसे के सब्सक्राइब कुदं आ त्मेरा होसी आती हुआ है प्रीपटराए सब्सक्राइब या या च यूसे तीन हुँना उडित गयों दॉइतड मंट०िउसा आधिसरे क्लासिफ्रुट दुसरे क्लासिफिकशन ले अन्थ तूक थाँडर्तॉ एडर्ताम् सभेस्स di Damn अनी डिटेल सग्रेक टाईबस माजा जाच, Morphology of Flowering Plants चा, । टोपिक चा, अनी डिटेल्स मते। कवर हो थी. पिछे जानना, ₤ टोपिक जांस राइ ले良 दंगी, आम चे Morphology of Flowering Plants चे लेक्चर बागावे ती था Fruits चे सग्रे टाइप्स आनी सग्रे डीटेल्स कवर हो थील एंसेर टीथ ले आनी एंसेर टीच वेतिरिप्त चे IMPORTANT आहे पन एंसेर टीथ नहीं है तुमाल लग्षक ठावे चे तसले सग्रे टाइप्स आप फ्रूट्स आनी प्रूट्स एक प्रॉपर क्लासिफिकेशन Morphology of Flowering Plants चे लेक्चर मदे कवर विल आता True Fruits आनी False Fruits ते सांग्या चा उदर लग्षक ठाव Fertilization नंतर Maximum Plants चा स्पेसिज मदे Calyx Corolla फॉल हुन जाता तत निखुन जाता तत गणुन पड़ता True Fruits जे Fruits फक्त आगी फक्त ओवरी पसन डेवलप जाले लासे जे Fruits फक्त ओवरी पसन डेवलप जाले लासे तला True Fruits मदता अनी जा Fruits मदें ओवरी मेतिरिक्त इतरही खाही तरी पाट फ्लावर चा क्यों आ तितले पीमेल फ्लोरल वर्ल सा इनो अलसे ओवरी में तिरिक्त इखाहदा पाट जर इनो अलसे तर तीत तेला False Fruits मदला जाता False Fruits चे एग्जांपल लग्षे ठीवा Apple Strawberry अनी काजु तर Apple Strawberry अनी काजु तर Apple Strawberry अनी काजु ये छुआ एग्जांपल फॉल्स फुरुट चे फॉल्स फूरुट मजे जयाले ओवरी व्यूतिरिक्त अधर पाट फुला चे फुला छे प्लावर चे व्रुट फूर्मिशन मदे पाटिस्पेट करता जासे कि Apple अंधे थैलमसज़़ा है फुला थैलमस तो थैलमस फूरूप मदे पार्टिसिपेट करते हैं पात आप तो दिस इस दो मोनोकोट सीड मोनोकोट का सीड है यह यहाँ पे इस एंडो सपर्म दिस वन सिंगल लैटरल शील्ड शेप कोटिल डॉन जिसे स्क्यूटलम कहा जाता है है उतक से नीचे यह अब्लाइब को और करें से रॉप सिस्ट्म डेलोप होगा और यह असपास जो है यहाँ पर यह अलिएवरोन लेयर तो यहाँ पर ब्रियों को अईंडूल्स पूर्स परेंकि करने के साथ साथ प्रोटेक्ट और नरिश भी करता है यह त्रिप्लॉइड होता है अल्यूरॉण लेयर तो जहां पर भी प्लॉइड यूरॉण लेयर की पूछी जाती है तो जो मैंने इससे पहले के लेक्चर में प्रॉब्लम कवर किये थे प्लॉइडी के रिलेटेड कि एंडरस्टोन का प् इसमें मैं नीके सा स्टाट करूँगा यह जो डाइग्राम है यह फॉल्स फ्रूट के डाइग्राम है इसमें एपल दिखाया गया है और स्ट्रॉबेरी दिखाया गया है एपल में भी यह दूना एपल है एपल के डाइग्राम है और यह स्ट्रॉबेरी में भी जो डाइग तो नीचे का जो हिस्सा है यहाँ पर स्ट्रॉबेरी में यह भी हिस्सा जो है यह थैलयमस से बना हुआ है तो इन दोनों भी एक्जामपल में और सेम इस चूफ फर दे कैश्यों नूट्स तो तो कैश्यू नट्स उसके साथ स्ट्रॉबरी एंड डिज एपल यह तीनों फॉर्स फूर्ट के एक्जाम्पल ही क्योंकि उनमें ओहरी के अलावा कुछ पर फूर्ट बना रहा है जिसके बारे मैं हमने अभी बात की स्कूटलम फिर से बता रहा हूँ इंपॉर्टन पार्ट है यहाँ पर यह देखो यह एंडोस्पर्म है यह कोटिलेडॉन है डायग्राम मेरे साथ ही याद कर रो शूट अपैकल मेरी स्टेम से शूट निकलेगा यह रूट टीप है रूट कोटिलेडॉन है यह दोनों कोटिलेडॉन है और एक बार माइक्रोपाइली जो है माइक्रोपाइली इंटेक्ट होता है माइक्रोपाइली कई सारे सीड्स में एक छोटे से ओपनिंग के फर्म में इंटेक्ट रहे जाता है और उसी माइक्रोपाइली से ऑक्सीजन अंदर आ oxygen enters and which is helpful for the germination of the seed यह दोड़ आएगा हम इसमें यह जो आसपास का dotted जो हिस्सा है यह dotted वो endosperm है और उसके बाद दोनों साइट से cotyledon है और उसके बाद नीचे जो है वो embryonal axis है जिसका उपर का हिस्सा shoot system और नीचे का हिस्सा root system develop कर लेगा then सिड में अलग-अलग adaptation होते हैं उससे पहले काफी important point pollination and fertilization यह जो दो इवेंट्स है जो से पहले हो रहे है यह दोनों भी वाटर पे independent है यह दोनों इवेंट वाटर पे independent है यहाँ पे आप लोगों को सवाल आ सकता है कि what about the hydrophil hydrophilous flower में जो पानी से पॉलिनेट हो रहे है तो वह exception छोड़के बाखी pollination अगर consider करते हो तो उसमें as such hydrophily अगर छोड़ दो तो बाखी pollination की events और fertilization जो है वह water independent है लेकिन seed formation seed formation is dependent on water यह independent है पानी पे और पॉलिनेशन फ्रेटलाइजिशन इंडिपेंडनेट है पानी पे सीड फॉर्मेशन काफी अद तक पानी पे डिपेंड है स्थिद्स जो है अलग-अलगख shaped के होते हैं अलग-अलग shape के होते हैं कुछ seed जो है वो spiny होते है कुछ seed जो है वो sticky होते है जानवर उसी की पक जाते है क्यों हो भी शेच्बात हुए गये लिए लेकित नोट जहला सल कि कि गवतकुन सालता नाखा ही काट्यान सारके सीड्स तुमच्या पायाला क्यों कपड़ायाला लागता चिटकता ते काए तर हे अडाप्टेशन्स है स्किकिनेस ऑफ सीड्स क्यों वहां स्पाइनीनेस ऑफ सीड्स और बाकी तशेज कही तरी अडाप्टेशन्स की जेने करून ते इतर मुविंग अब्जेक्स लाग चिटकतील अनि एका जागेवर न दूसरा जागेवर डिस्पर्स होतील स्पर्स मदे असले हे वेगन जया अडाप्टेशन्स है कि जे सीड्स ला डूसरा जनावरांचा बॉडी ला अटेच होने असाथी मदद करता ते तिथून ते जनावर ते सीड्स मदे वेगन जया ता ता तो देश्पर्स करता यह एक खुब स्ट्रॉंग रिजन आहे जा, dispersal साथी तेंचा मदे गडिवगरे adaptations असना तें एंजो-sperm चाहे distribution मदे वाइच के इंपॉर्टन फैक्टर आगें Secondly, reserve food reserve food जाहे, whether it is in the form of endosperm or whether it is in the form of cotylitons तो ये जो-reserve food होता है, ये seed को germination के बाद देखो seed germinate होगा और उसके बाद उससे उसमें जो green structure बनेंगे leaf like green structure जो बनेंगे वो photosynthesis कर लेंगे लेकिन तब तक जा तो तब तक ये reserve food seed को जिन्दा रहता है मतलब germination के बाद तो वो photosynthesis करेगा लेकिन what up to the germination तो तब तक ये कोटिलेडान और एंडस पॉंक का जो reserve food है वो seed को जिन्दा रगता है वायबल रगता है और इस वज़े से ये भी एक result कि seed काफी दिनों तब dormancy को tolerate कर सकते कि उनमें reserve food होता है then seed is the product of sexual reproduction as seed is the product of sexual reproduction उसमें variations आएंगे और variation से evolution होगा और अच्छे variation favorable variation जो है वो next generation में pass भी होगी तो हर नया generation better and better adapted होता जाएगा उसके environment से तो as it is the product of variation इसका evolution में काफी important role है now seed is the anxiety की line है seed is the basis of basis of अग्री कल्चर सीड जो है वह एग्री कल्चर का basis है देखो सीड जो plant या जो crop cultivated है उससे मिलने वाले जो सीड होते हैं उसको उनको सुखा के जी हैड्रेट करवा के store किया जा सकता है और stored farm के जो seed होते हैं वह हम लोग food के लिए भी use कर सकते और अगली साल फिर से उसी seed से नए crop भी पैदा कर सकते हैं farm में मतलब क्या तो seed food का purpose solve करता है साथ में next year जो crop आपको वहाँ पर cultivate करना है उस crop के cultivation में भी यह stored seed काम कर सकते हैं या काम करते हैं अब यह जो दोनों properties है कौन से dehydration और दूसरा dormancy यह seed के storage में काफी important dormancy के वज़े से seed का metabolism बहुत कम हो जाता है और वो काफी दिनों तो अलाईव रहता है अगर ऐसा नहीं होता ऐसा नहीं होता मतलब आप seed बनने के तुरंद बाद अगर germinate हो जाता वो story नहीं होता यह dehydrate ही नहीं होता तो agriculture करना का या agriculture की सारे ही processes काफी difficult हो जाते देन सीड बनने के बाद कितने दिनों तक alive रहता है viable रहता है तो यह depend करता है plan to plan plan to plan मतलब species to species or plan to plan period of viability and period of dormancy varies जैसे के दो example आपको याद रखने है एक लूपिन प्लांट का है इसका नाम है arcticus arcticus lupinus lupinus इस प्लांट का सीड दस हजार साल के बाद कि दस हजार साल के बाद जर्मिनेट हो था बतलब दस हजार साल की dormancy के बाद यह जर्मिनेट होने वाला plant है और अब तक का ही सबसे oldest ऑफर सबसे ज्यादा ओल्ड ऑरचन यह जो ज्यू कर सबसे ज्यादा ओल्ड अर्चन पालागा जमिल एक चीक शुमिलरजं नलक अचैन की तोब डिक्टायली फेरा क्या ये डेटपा में खजूर है रहा खजूर तो यह खजूरा से प्लांट के सेकंड ओल्डेस्ट सेड़ें कि जे जर्मेनेट ले लाता परणता दोन हजार वर्ष जुनसिड जूनसिड जोन हदर वर्ष दॉर्मन सीमें राइलर अंतर था सेड़ जर्मेन साध पालेस उत देड़सी चाहँ है। नीरड़सी यह की डेड़सी कहे। तर डेडसी हा जौलडन मदें जौलडन मदें एक बेटके समुद्रा पाइप्प, समुद्राउसाद और यह का मठल जत ह। तर इथले समुद्रा से पानी ये प्रचंद खारा असता, प्रचंद खारा, और तया salinity मूल, तया खारे पना मूल, तो बरेशे organisms, बरेशे aquatic organisms हैं, तया survive करू शकत नहीं, अशे organism ये इकड़ चे समुद्रा शर्वाइव करता है, तया उड़ा salinity ला tolerate करता है, तया या dead sea ला tolerate करू शकत, आणी, तया dead sea चा जवर, या King Herod चे पालेस होता, तया पालेस आप, तया पालेस जून है, तो मी जर तया इमेजेस बहितले हैं, मेभी मी नंतर कुमाला दाख फेला ही तयाची इमेजे खालेवलेला, तया पुर्ण पने, क्या मांते दलागा, तिथा आउशेश तया पालेस चे शिल्लक, असर राजवाडा नहीं है, तया चे आउशेश शिल्लक है, तिथा आर्केयोलोजिकल, पुरातन विभागाचा जे एग्सकावेशन होता, सहुष्यदोन होता, तया दर्मैनिक स्वीट्स आपड़लोता, खजूराचा, अन्टे स्वीट्से एच कै गेला तया दर्माट्स दोन हजार वर्श जुन होता, नी तचा नंतरी ते जर्मीनेट जादा, वजी उढ़े चासत दिवसे सिड दॉर्मांसी मूल भायबल रहाता, तया चा बरोबर, तया चा बरोबर तुमाला तीन नावल अख्षा ठवाईचे, जे एंसरेटिग दिलेल अनि क्या प्रचन उंड प्रामानाथ्री सिवर्श सस्ता, खीचे अनि छोटे अस्लमाट्य दिस्पर्सल साथी इजी बनस्ता, कुन्ते ओरोबैंकी, श्राइडा, अन्द फिकस, या लेक्षर मदे काहीगी डाउट सस्तिल, तर कमेंट मदे पोस्ट करा, क्यों मला सस्तामू, थैंक यू